Hello students, hi, welcome back to my channel learning with Divya. आज का टॉपिक है स्टूडेंट्स इम्यूनाइजेशन, मतलब टीकाकरण। आज मैं आपको टीकाकरण से संबंधित पूरा टॉपिक क्लियर करूंगी। टीकाकरण कार्यक्रम कब शुरू हुआ, ग्लोबलाइज कब हुआ, भारत में कब शुरू हुआ, ठीक है, कैसे कैसे टीका बच्चों को लगाया जाता है, क्या स्केड्यूल है टीका लगाने का, मतलब कौन से टाइम पे, कौन से समय पे कौन सा टीका लगता है, इसके बारे में आज कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है बिकॉज ये जो टॉपिक है टीकाकरण, ये आपके एग्जाम में आता है और यहाँ से क्वेश्चंस आपसे हर समय हर बार पूछे जाते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है कि बीसीजी का टीका कब लगता है, तो जन्म के तुरंत बाद लगता है। तो ऐसे ही आपके सारा जो टॉपिक है वो क्लियर होगा इम्यूनाइजेशन से रिलेटेड। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं उसको सॉल्व करेंगे। अभी थोड़ा सा आपको टीकाकरण के बारे में मैं बहुत डेप्थ में बताने वाली हूँ, क्योंकि मैं जो पढ़ाऊंगी वहां से क्वेश्चंस भी पुट करूंगी। ओके, तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं। Let's start the topic. Now the topic is immunization, टीकाकरण। राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम क्या था, ये सब आपको आज के वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको कुछ इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम्स के बारे में जानना होगा। कौन कौन से इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम आए, कितने प्रोग्राम आए और कैसे क्या क्या हुआ। सबसे पहले आपके 1974 में आया था ग्लोबल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। कौन सा प्रोग्राम आया? ग्लोबल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम आया। इसको आ, इसके बाद आपके आया 1978 में ईपीआई, जिसको बोलते हैं एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन। इसको हिंदी में व्यापक कार्यक्रम बोलते हैं, इम्यूनाइजेशन का, टीकाकरण का व्यापक कार्यक्रम जो आया था, एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन, ये 1978 में आया। इसके बाद आपके थर्ड जो है ये ईपीआई जो है ये कन्वर्ट कर दिया गया यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में, जो कि 1985 में हो गया। ठीक है, तो मेन ये तीन प्रोग्राम हैं जो कि आपको देख लेने हैं, जिसमें ग्लोबल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है 1974, जो राष्ट्रीय टीकाकरण नीति है वो 1975 में उसकी योजना बना ली गई थी, और मैं आपको बताऊंगी ये भी आगे पूरा डिटेल में। लेकिन जब 78 में ईपीआई आ गया उसके बाद उसको नीति को लागू किया गया, आरंभ किया गया। फिर ये जो है सब चेंज कर दिया गया यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में 1985 को। क्लियर है? तीनों प्रोग्राम्स आपको क्लियर हो गए। चलिए नेक्स्ट आप थोड़ा इंट्रो देखेंगे आप। ये चिकित्सा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग का है, गवर्नमेंट की साइड से लिया गया है। सबसे पहले तो आप यहाँ पे ये देख लीजिए टीकाकरण क्या है। तो टीकाकरण बचपन में होने वाली जानलेवा बीमारियों को बचाव के लिए प्रभावशाली और सुरक्षित तरीका है। टीकाकरण से बच्चे का क्या होता है, तो प्रतिरोधक तंत्र उसका मजबूत होता है, जो इम्यून सिस्टम है वो हेल्दी बनता है, उसे जीवाणु और विषाणु से लड़ने की शक्ति प्रदान की जाती है। जैसे अभी कोरोना वायरस की टीका इम्यूनाइजेशन सबको किया गया, वैक्सीन सबको लगी, तो उसमें क्या किया गया, उसमें जो आपके कोविड का जो बैक्टीरिया वायरस है वही तो जो है बहुत ज़्यादा उसको आ, मतलब उसको डीनेचर्ड फॉर्म में हमारी बॉडी के अंदर डाला गया, मतलब वो एक्टिविटी नहीं कर सकता, उसको ऐसे डाला गया है, हमारे डीएनए को उसकी पहचान कराई गई है, ऐसे फॉर्म में उसको हमारी बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया गया है वैक्सीन में, ताकि कभी हमें फर्दर वो बीमारी होती है तो हमारी जो एंटीबॉडी है वो उसके अगेंस्ट क्या बना सके, एंटीबॉडीज बना सके, हमारा इम्यून सिस्टम उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बना सके। कोई भी टीका जो होता है उसमें उसी का वायरस ही होता है, लेकिन डीनेचर्ड फॉर्म में होता है। ये मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। भारत में टीकाकरण क्या है? तो भारत में टीकाकरण कार्यक्रम देखिए इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। राष्ट्रीय टीकाकरण नीति को आपके 1975 में अपनाया गया था, लेकिन जिसको स्टार्ट कब किया गया, जब ईपीआई आ गया, एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन आपके आ गया, तब इसको प्रारंभ किया गया, स्टार्ट किया गया। और ईपीआई आपके कब आया, 1978 में आया। कब आया? 1978 में आया। अब इसको बदलकर 1985 में आपके यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम यूआईपी कर दिया गया। संपूर्ण भारतवर्ष में ये लागू कर दिया गया। भारत का टीकाकरण जो कार्यक्रम है वो यूआईपी के गुणवत्तापूर्ण वैक्सीन का उपयोग करने, लाभार्थियों की संख्या, टीकाकरण सत्र का आयोजन, भौगोलिक क्षेत्रों की विविधता का कवर करने के संदर्भ में विश्व का सबसे बड़ा कार्यक्रम है। ठीक है, ये राजस्थान की हम बात नहीं करते, हम केवल भारत की बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो जगह जगह पर जो है आपके इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम किया गया। और क्या कौन कौन से बीमारी के अगेंस्ट बच्चों को वैक्सीन दी जाती है, तो आपके बीसीजी है, पोलियो है, डीपीटी है, इन हेपेटाइटिस बी है, इन सब के अगेंस्ट जो है बच्चों को वैक्सीन दी जाती है। यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट कुछ डेटा और है, देखिए खसरा की वैक्सीन दी जाती है। 15 दिसंबर 2011 को हेपेटाइटिस बी का टीकाकरण स्टार्ट किया गया। 2014 से जो है आपके पेंटावेलेंट वैक्सीन दी गई। मैं भी बताऊंगी पेंटावेलेंट वैक्सीन क्या है। 1 अप्रैल 2016 से आईपीवी और 23 मार्च से रोटा वायरस और 7 अप्रैल से पीसीवी न्यूमोकोकल वैक्सीन भी स्टार्ट कर दिया है, जो कि न्यूमोनिया के अगेंस्ट लड़ता है। बहुत सी वैक्सीन थी जैसे रोटा वायरस है, न्यूमोकोकल है, ये पहले सरकारी अस्पतालों में नहीं दी जाती थी। ये जो दवा है ये केवल प्राइवेट में आपको मिलती थी और बहुत महंगा इसका टीका आता था रोटा वायरस का और न्यूमोकोकल का। लेकिन अब सरकारी अस्पताल में भी आपको फ्री में रोटा वायरस की और न्यूमोकोकल की वैक्सीन बच्चों को लगती हैं। क्लियर है? तो चलिए आगे देख लेते हैं, थोड़ा सा और आप डिटेल में पढ़ लीजिए। भारत में टीकाकरण कार्यक्रम, ये भारत की बात हो रही है, हमारे देश की बात हो रही है। भारत में टीकाकरण कार्यक्रम 1978 में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन के रूप में पेश किया गया। मैंने आपको अभी पहले भी बताया कि 1975 में राष्ट्रीय टीकाकरण नीति अपना ली गई, लेकिन उसको कब स्टार्ट किया गया, कब पेश किया गया, जब ईपीआई आ गया 1978 में। ठीक है, 1985 में यह कार्यक्रम किस में बदल गया, यूआईपी में, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में बदल गया। और इसके कौन कौन से उद्देश्य थे कि भाई टीकाकरण को तेजी करना, टीकाकरण में तेजी करना, सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार लाना, प्रदर्शन की निगरानी के लिए एक जिलेवार प्रणाली का निर्माण, मतलब हर जिले में जो है टीकाकरण सही से हो रहा है या नहीं हो रहा है उसके लिए कुछ करना मतलब उसके लिए कुछ योजना बनाना, प्रणाली बनाना, वैक्सीन के निर्माण में भारत को आत्मनिर्भर बनाना। जैसे कोविड वैक्सीन का आपने देखा कि कोविड वैक्सीन भारत में बायोटेक ने बनाई है आपके, और कितनी सारी वैक्सीन, कोविशील्ड है, कोविवैक्सीन है, जो कि आपके भारत में ही निर्माण किया गया है और जिनकी गुणवत्ता बहुत अच्छी है, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना, भारत को आत्मनिर्भर बनाना, जितनी भी वैक्सीन अब बच्चों को लगती हैं उनका डेवलपमेंट, उनका प्रोडक्शन हमारे भारत में ही होता है। आगे बढ़ते हैं। भारत का यूनिवर्सल टीका कार्यक्रम जो है वो सबसे बड़े सार्वजनिक स्वास्थ्य कार्यक्रम में से एक है, जिसमें प्रतिवर्ष इतने करोड़ नवजात शिशु, 2.9 करोड़ गर्भवती महिलाओं को लक्षित किया जाता है। और इसमें जो है 90% तक कि हमारे देश के सभी बच्चों को टीकाकरण हो जाए, 90% से ऊपर कवरेज हो, मिशन इंद्रधनुष जो है वो स्टार्ट किया गया। तो मिशन इंद्रधनुष आपके टीकाकरण से संबंधित है। आई होप ये डेटा, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी, आपको समझ में आई होगी, क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो आपने बेसिकली तीन चार पांच चीजों को देखा। सबसे पहले आपने ग्लोबल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम देखा, फिर आपने राष्ट्रीय टीकाकरण नीति देखी जो कि 1975 में अपनाई गई, लेकिन स्टार्ट कब की गई, जब अठहत्तर में ईपीआई आ गया, ठीक है, 1978 में। फिर इन सबको बदल के यूपीआई में कन्वर्ट कर दिया गया। यूपीआई जो कि आपकी यूनिवर्सल प्रोग्राम है इम्यूनाइजेशन का, यूनिवर्सल, और यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत ही भारत में मिशन इंद्रधनुष स्टार्ट किया गया, जो किस लिए किया गया था कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को क्या किया जा सके, टीकाकरण हो सके, बच्चों में वैक्सीन लग सके। तो ये तो था इंट्रोडक्शन ऑफ इम्यूनाइजेशन, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बेसिक एंड इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं। आगे है आपके शिशु के टीकाकरण की शुरुआत कब होनी चाहिए, कब बच्चों को टीका लगना चाहिए। तो आपको पता ही है एट बर्थ, जैसे ही बच्चे का जन्म होता है तो सबसे पहले जो है बच्चे को आपके 24 घंटे के अंदर बीसीजी का टीका, पोलियो की जीरो खुराक। अब ये मैं आपको बताऊंगी डोज कि जीरो डोज क्या होती है, फर्स्ट डोज क्या होती है, second dose, third dose, booster dose, वो अभी सब आपको क्लियर होगा, ठीक है। सबसे पहला जैसे ही बच्चा जन्म लेता है 24 घंटे के अंदर अस्पताल में उसको बीसीजी का टीका लगता है। बीसीजी की सिंगल डोज लगती है, जीवन में एक ही बार लगती है बीसीजी की डोज, जो आपके तपेदिक रोग के लिए, क्षय रोग के लिए, टीबी के लिए लगती है, वो पहली बार में 24 घंटे के अंदर ही लग जानी चाहिए, ठीक है। हेपेटाइटिस बी का टीका लग जाना चाहिए। ये तीन टीके बच्चे को 24 घंटे के अंदर लगते हैं। डेढ़ माह या उसको आप छह सप्ताह बोलिए, उसमें आपके ओपीवी है, रोटा वायरस है, एफआईपीवी है, पीसीवी है और पेंटावेलेंट है, ये लगना चाहिए। बहुत से टीके अब नए आ गए हैं, जैसे न्यूमोकोकल है, रोटा वायरस वैक्सीन है, ये लगनी चाहिए। पहला टीका लग जाने के ठीक 28 दिन बाद, मतलब वही आपके 10वें महीने पर जो है बच्चे को ओपीवी, रोटा वायरस, पेंटावेलेंट का दूसरा टीका लगना चाहिए, ठीक है। दूसरा टीका लगने के वही सोलहवें हफ्ते पे सेम ये वैक्सीन जो ऊपर चल रही थी नंबर वन से छठे हफ्ते से, ये तीनों vaccine six weeks, ten weeks, fourteen weeks के अंदर इनकी तीन खुराक लग जाती हैं बच्चों को, ठीक है। फिर नौ माह में बच्चे को मीजल्स का टीका लगता है और विटामिन ए की खुराक भी देना स्टार्ट हो जाते हैं। सोलह से चौबीस माह का बच्चा, मतलब डेढ़ साल के बच्चे को आपके डीटी लगता है और पांच साल पूरा होने पर उसकी जो है डोजेज हैं वो कंप्लीट हो जाती हैं। तो ये स्केड्यूल मैं आपको बिल्कुल डेप्थ में और डीप में पढ़ाऊंगी। फिलहाल आपको ये पता होना चाहिए कि कब स्टार्ट हो जाना चाहिए शिशु का टीकाकरण और कब तक चलता है। तो इन्फेंट में आपके एट बर्थ स्टार्ट हो जाता है और पाँच साल तक बच्चे को टीके लगते हैं। उसमें आपके पोलियो है और बहुत सारी वैक्सीन्स हैं, हम आगे पढ़ेंगे। नेक्स्ट देखिए स्केड्यूल ऑफ इम्यूनाइजेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है यहाँ पर और आपको समझ में भी आएगा। स्केड्यूल मतलब किस प्रकार से योजना होती है, किस प्रकार से स्केड्यूल हम बना सकते हैं इम्यूनाइजेशन का, पढ़ने का भी, और कैसे स्केड्यूल बनाया जाता है, तो वो आप देखेंगे। वो है आपके यहाँ पर बहुत important beneficiaries, age, vaccine dose और रूट, ये आप भी बना लीजिए अपनी कॉपी में। बेनिफिशरीज का मतलब होता है स्टूडेंट लाभार्थी कौन है। लाभार्थी मतलब किनको डोज, किनको वैक्सीन लग रही है। तो लाभार्थी में आप क्या जाएंगे, इन्फेंट बच्चे, जैसा आप इमेज में देख रहे हैं। एज, यहाँ पर एज हम लिखेंगे, जैसे हमने अभी बात करी कि एट बर्थ मतलब बिल्कुल जन्म के समय, फिर छः हफ्ता, फिर दस हफ्ता, फिर चौदह हफ्ता, फिर डेढ़ साल, सोलह से चौबीस हफ्ते बोलते, सॉरी नौ, नौ, नवा महीना, नाइन मंथ, फिर डेढ़ साल का टीका होता है जिसे सोलह से चौबीस हफ्ते बोलते हैं, फिर पाँच साल का टीका होता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम एज लिखेंगे। फिर हम वैक्सीन लिखेंगे, कौन सी वैक्सीन लगाई जाती है। फिर हम डोज की बात करेंगे, कौन सी डोज दी जाती है, जैसे zero dose, first dose, second dose, third dose या बूस्टर डोज, वो भी हम बात करेंगे। देन हम रूट की बात करेंगे। रूट देखिए, जैसे ये बच्चे को जो ये वैक्सीन लग रही है, ये रूट है, किस रूट के थ्रू, किस माध्यम के थ्रू शरीर में दवा किस माध्यम से लग रही है। आपने देखा होगा छोटे बच्चों में, अपने बच्चों में, अपने भाई बहनों में, किसी में भी देखा होगा हॉस्पिटल्स में बच्चों को हाथ पे दवा लगती है और जांघ पे दवा लगती है, कूल्हे में नहीं लगती, ठीक है। तो ये रूट होता है, रूट यहाँ पर आप जानेंगे। अमाउंट को मैंने स्किप कर दिया है क्योंकि आपके एग्जाम में अमाउंट से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता कि कितना अमाउंट, जैसे बीसीजी का कितना अमाउंट लगता है तो 0.05 एम एल लगता है, और आपको इसकी तो पता ही है ओपीवी की ओरल पोलियो वैक्सीन जो होता है उसकी कितना अमाउंट जाता है, कितनी मात्रा में दी जाती है, तो दो ड्रॉप दी जाती है, है ना, टू ड्रॉप, दो बूंद जिंदगी की, तो ये अमाउंट होता है। तो यहाँ पर आपको इतना जानने की जरूरत नहीं है हर वैक्सीन का अमाउंट, इसलिए मैंने इस को स्किप कर दिया है। फिलहाल स्केड्यूल में इतनी चीजें होती हैं। बेनिफिशियरीज, लाभार्थी कौन है, तो भाई इन्फेंट है। एज उनकी क्या है, तो पहले आप एट बर्थ लिखेंगे, फिर जीरो टू सिक्स मंथ लिख, फिर सिक्स वीक लिखेंगे, टेन वीक लिखेंगे, वो आपको करने की जरूरत नहीं है, मैं आपको दिखाऊंगी, मैंने बनाया है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले जो स्केड्यूल है वो स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ मैं टीका लगाने की सुई की कुछ विभिन्न स्थितियां समझा देती हूँ, क्योंकि ये शब्द बार बार यूज होगा। जैसे बच्चों को टीका कहाँ कहाँ लगता है, कैसे कैसे लगता है। देखिए ये कुछ स्थितियां हैं। ये है स्किन, ये क्या है आपके स्किन है। ये ऊपर वाली लेयर आपकी कहलाती है डर्मिस, ठीक है। इसलिए जब इसमें दवा लगती है, इसमें सुई लगती है, तो उसको बोलते हैं इंट्राडर्मल। ये जो टर्म्स हैं ये आगे यूज होंगी, जैसे I D, S C, I M, तो मैं आपको इसलिए समझा रही हूँ, पहले ही समझा रही हूँ। सब क्यूटेनियस लेयर होती है, बिल्कुल डर्मिस लेयर के नीचे ये जो लेयर है ये सब क्यूटेनियस लेयर होती है। तो अगर बच्चे को इसमें इंजेक्शन लगता है तो उसको बोलते हैं सब क्यूटेनियस लेयर में लगा है, मतलब एस सी, ठीक है। और ये है तीसरी लेयर जिसको आप मांसपेशी बोलते हैं, मसल्स बोलते हैं। अगर बच्चे को इसमें इंजेक्शन लग रहा है तो उसको बोलते हैं इंट्रामस्कुलर। क्या बोलते हैं? इंट्रामस्कुलर, दैट इज I am, मांसपेशी में लग रहा है, ठीक है। त्वचा में लग रहा है तो उसको आप बोलेंगे आईडी, डर्मिस में लग रहा है। सब क्यूटेनियस लेयर को हिंदी में बोलते हैं उपत्वचा। अगर लग रहा है उपत्वचा में तो आप उसको बोलेंगे उपत्वचा, सब क्यूटेनियस लेयर मतलब एससी। और अगर मांसपेशी में लग रहा है तो वो हो जाएगा आईएम, इंट्रामस्कुलर। जैसे जांघ में लगता है, मैं आपको दिखा रही हूँ, ठीक है, लेट मी शो यू। सबसे पहले ये इस तरीके से शॉर्ट फॉर्म होंगी ID, give me one minute, इस तरीके से शॉर्ट फॉर्म होंगी आईडी, एससी, आईएम। इंजेक्शन के लिए सुई की स्थिति, ये आपको समझना जरूरी है, ये देख लीजिए क्योंकि मैं ये टर्म यूज करूंगी बार बार। ये तीन लेयर है, डर्मिस, उपत्वचा, मांसपेशी। डर्मिस मतलब त्वचा, जिसमें ये लग रहा है इंजेक्शन आपके पहला वाला, ये आपके डर्मिस में लग रहा है। उपत्वचा में लग रहा है आपके सेकंड नंबर में ये इंजेक्शन, जब यहाँ पर उपत्वचा में लगाया जा रहा है मतलब सबक्यूटेनियस लेयर में लगाया जा रहा है एससी। और जब आपके मांसपेशी में लगाया जा रहा है तो आपके मांसपेशी मतलब इंट्रामस्कुलर। तो कौन सा इंजेक्शन आपके आईएम में लगता है, कौन सा वैक्सीन आपके आईडी में लगेगा, कौन सी वैक्सीन आपके एससी में लगेगी, वो आपको मैं आगे बताऊंगी। ओके, पहले टर्म्स को समझना जरूरी है। फिर देख लीजिए, ये देखिए, ये इंट्राडर्मल इंजेक्शन है, ये बच्चे को लग रहा है। बीसीजी का टीका बच्चे को इंट्राडर्मल लगता है, मतलब आईडी फॉर्म में लगता है, उसकी त्वचा में लगता है। तो ये आपको दिखाई दे रहा है, ये बच्चे के टीका लग रहा है, ये इंट्राडर्मल है, आईडी सिचुएशन है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ये उपत्वचा में लग रहा है बच्चे को, उपत्वचा मतलब सबक्यूटेनियस लेयर में लग रहा है इंजेक्शन बच्चे के, तो ये हो गया। एंड थर्ड वन इज पेशियों में इंजेक्शन देना, मतलब इंट्रामस्कुलर। जब हम बात कर रहे हैं आईएम की, इंट्रामस्कुलर की, तो ये देखिए दोनों लेयर छोड़ के, त्वचा छोड़ के, उपत्वचा छोड़ के इंजेक्शन कहाँ लग रहा है आपके, इसमें मांसपेशी में, तो वो आपके हो जाता है आईएम, इंट्रामस्कुलर। ये देखिए मांसपेशी में इंजेक्शन लग रहा है बच्चे की, कैसे, यहाँ जांग में, तो आपने देखा जांग में इंजेक्शन लग रहा है, ये हो गया इंट्रामस्कुलर। अब आप कहेंगे कूल्हे में क्यों नहीं दिया था, क्योंकि कूल्हे में फैट जो होता है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, वहां पर जो दवा होती है वो अच्छे से घुल नहीं पाती है, इसलिए डायरेक्ट मसल्स में दिया जाता है। और आपने देखा होगा बच्चे की जो जांग है वहाँ पे सूजन आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, उस पर बर्फ से सिकाई करनी होती है, फीवर भी आता है बच्चे को, है ना, और चार पाँच दिन तक वो सूजन बनी रहती है। तो ये तीन सिचुएशंस हैं इंजेक्शन लगाने की। कौन कौन सी हो गई? सबसे पहले आपकी हो गई I am, जिसको मैंने बताया आपके, सॉरी आईडी, इंट्राडर्मिस मतलब त्वचा में, दूसरी आपकी हो गई सबक्यूटेनियस में मतलब उपत्वचा में, और तीसरा आपके हो गया I am intramuscular मतलब मांसपेशी में। चलिए स्टार्ट कर देते हैं अब हम।
और ये चौथा रूट है जो कि किसका रूट है ये आप समझ जाएंगे, आप पिक्चर देख के समझ रहे होंगे, ओपीवी का, ओरल पोलियो वैक्सीन। उसके नाम में ही होता है ओरल पोलियो वैक्सीन। तो वैक्सीन कौन सी दी जा रही है? पोलियो की दी जा रही है। रूट क्या है? रूट क्या है मतलब दवा को देने का मार्ग क्या है बच्चे को, तो ओरल है, मुंह के मार्ग से जो है बच्चे को दवा दी जा रही है। क्लियर है? पांच साल तक बच्चे को ओपीवी पिलाई जाती है, तो रूट ये है। तो यही था मेरा स्केड्यूल जो मैंने आपको बताया, जो आपको अपनी कॉपी में बनाना है। वो स्केड्यूल है आपके बेनिफिशियरीज, हिंदी में लिखते चलिए, लाभार्थी। सबसे पहले लिखिए लाभार्थी कौन है, तो जब हम बात करेंगे इन्फेंट की तो आप उसमें लिख लीजिए शिशु, बच इन्फेंट है। एज क्या रहेगी, तो सबसे पहले तो हम बताएंगे एट बर्थ, वहां पे आप बना लीजिए, सिंपल आप एज लिख लीजिए, उसके बाद आप नीचे लिखिएगा, मैं आपको जैसे जैसे बताती चलूंगी। तीसरा आ जाएगा वैक्सीन कौन सी दी जाएगी, भाई स्टार्ट में कौन सी वैक्सीन दी जाती है वो आप वहां पे लिखेंगे। फिर आप लिखेंगे डोज, डोज कौन सी दी जाएगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, zero dose, single dose, second dose, third dose या बूस्टर डोज, वो भी मैं आपको बताऊंगी आगे। आप इस तरीके से अपने कॉपी में एक फॉर्मेट बना लीजिए, क्लियर है। और लास्ट वन इज रूट क्या है, किस रूट से दी जाती है, तो ये आपने रूट देखे, जैसे ये बच्चे को दवा लग रही है तो ये रूट है, उसके हाथ के द्वारा उसको इंजेक्ट किया जा रहा है। आगे हमने बात करी, और मांसपेशी कोई भी हो, हाथ की हो या पैर की हो, स्किन की लेयर्स तो यही रहती है ना, डर्मिस, सबक्यूटेनियस एंड मसल्स। तो डर्मिस में लग रहा है तो इसका मतलब आईडी लेयर में लग रहा है, सबक्यूटेनियस लेयर में लग रहा है मतलब उपत्वचा में लग रहा है तो एससी में लग रहा है, और मसल्स में लग रहा है तो इंट्रामस्कुलर जांग में लगता है, क्योंकि वहां पे जो मसल्स होती हैं वो थोड़ी मोटी होती हैं, थिक होती हैं। चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं। अब ये मैंने आपको लेयर्स समझा दी हैं, हर तरीके से पिक्चर को दिखा करके आपको समझ में आ रहा होगा। अब इसीलिए मैं इतनी सारी पिक्चर्स का यूज करती हूँ, स्टार्टिंग से करती हूँ, ताकि पिक्चर्स को देख के बहुत अच्छे से चीज समझ में आ जाती है, हमारे दिमाग में क्लिक कर जाता है, है ना। ये आपके इंट्रामस्कुलर हो गया। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। ये आपके ओरल रूट हो गया, बच्चे को दवा देने की ओरल रूट से आपके दी जाती है ओपीवी। नेक्स्ट देखिए, अब आपके स्टार्ट हो गया है स्केड्यूल। तो सबसे पहले जो है आपके लाभार्थी कौन है वो देखिए आप, कौन है लाभार्थी, इन्फेंट। सबसे पहले कौन होते हैं, इन्फेंट। जीरो टू टू ईयर्स आपके क्या कहलाते हैं, इन्फेंट कहलाते हैं, शिशु कहलाते हैं। एज क्या है, कब लग रहा है injection, at birth. At birth में आप लिख लेंगे हिंदी में जन्म के समय। मैंने अभी आपको बताया जन्म के 24 घंटे के अंदर तीन टीके लगने बहुत जरूरी होते हैं। वो कौन से होते हैं, वो वैक्सीन कौन सी होती है, BCG, OPV, hepatitis B. BCG ठीक है, समझ में आ गया, जो आपके टीबी से सुरक्षा देने के लिए लगता है। ओपीवी ओरल पोलियो वैक्सीन बच्चे को लग जानी चाहिए, एंड हेपेटाइटिस बी का टीका बच्चे को लग जाना चाहिए 24 घंटे के अंदर। अब हम बात करेंगे डोज कौन सी होती है, कौन सी डोज दी जाती है। तो भाई सबसे पहली डोज दी जा रही है सिंगल डोज बीसीजी की दी जाती है। बीसीजी की कौन सी डोज दी जाती है, सिंगल डोज। इसके बाद बीसीजी की वैक्सीन नहीं लगती बच्चे को, पहली डोज लगती है, आखिरी डोज लगती है बीसीजी की, जो आपके स्टार्टिंग में लग जाती है बच्चे के जन्म के तुरंत बाद 24 घंटे के अंदर।
ओपीवी की कौन सी डोज होगी? तो जीरो डोज होगी। ओपीवी की कौन सी डोज होगी? जीरो डोज। हेपेटाइटिस बी की कौन सी डोज होगी? जीरो डोज। हेपेटाइटिस बी की कौन सी डोज होगी? जीरो डोज। ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद करना होगा। यहाँ पे फर्स्ट डोज नहीं लग रही है, यहाँ पे जीरो डोज लग रही है, मतलब पहली खुराक बच्चे को लग रही है बिल्कुल जीरो डोज। यहाँ पे ये आपको याद करना, ध्यान रखना होगा बहुत अच्छे से। रूट क्या है देखिए अब इसका, तो रूट क्या है? बीसीजी कैसे लग रही है? आईडी में लग रही है। आईडी मतलब त्वचा में, इंट्राडर्मल। ओपीवी का रूट क्या है? ओरल, हमेशा ओरल रहेगा एंड टू ड्रॉप्स रहेंगी हमेशा, दो बूंद जिंदगी की जो आपने पढ़ा है, ओरल रूट रहेगा। हेपेटाइटिस बी कहाँ लग रहा है? आईएम, इंट्रामस्कुलर, इंट्रामस्कुलर। ये इसलिए इंपॉर्टेंट था, इसीलिए मैंने आपको वो रूट समझाया, एक एक पिक्चर देख के समझाया कि आपको अब समझ में आ गया होगा। इंट्राडर्मल मतलब उसके हाथ में लग रहा है, ऊपरी त्वचा में बीसीजी का टीका लगता है, आपने देखा होगा। ओपीवी लग रहा है तो रूट क्या है? ओरल है, मुंह के माध्यम से बच्चे को दवा दी जा रही है। और हेपेटाइटिस बी का टीका इंट्रामस्कुलर लगता है। क्लियर, समझ में आ गया? पहला टीका आपको समझ में आ गया जो एट बर्थ, जन्म के समय लगता है। ठीक, तीन वैक्सीन लगती हैं, कौन कौन सी? BCG, OPV, hepatitis B. Next देखिए, अब छठे हफ्ते पे लगती है बच्चे को दवा। कब लगती है? सिक्स्थ वीक पर, लगभग डेढ़ महीने का समय होता है। जन्म के बाद बच्चे को डेढ़ महीने पे आके दवा लगती है, सिक्स वीक पे लगती है। बेनिफिशियरीज कौन है, लाभार्थी कौन है? तो वही हमारे इन्फेंट है, अभी इन्फेंट ही चल रहे हैं। ठीक है, अब एज क्या हो गई है, आयु क्या हो गई है? छह हफ्ते। बच्चे की आयु कितनी है? छह हफ्ते, लगभग डेढ़ महीना। वैक्सीन कौन सी लगेगी? BCG if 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 not given at birth. आप वहां पे स्टार बना के लिख लीजिए, अगर जन्म के समय 24 घंटे के बाद बच्चे को बीसीजी की वैक्सीन नहीं दी गई है तो छठे हफ्ते में बच्चे को बीसीजी की वैक्सीन लगती है। और यहाँ पर जो डोज हो जाएगी बच्चे की वो सिंगल ही रहेगी, क्योंकि सिंगल ही डोज थी, बच्चे को एक ही डोज देनी है, सिंगल डोज देनी है बीसीजी की, जो कि जन्म के 24 घंटे के बाद लगती है। अगर बच्चे को जन्म के 24 घंटे के बाद बीसीजी नहीं लगा है तो आप छठे हफ्ते में बच्चे को बीसीजी लगाएंगे। तो वहां पे स्टार बना लीजिए बड़ा सा अपनी कॉपी में और लिख लीजिए if not given at birth, अगर जन्म के समय बीसीजी नहीं दी गई है तब छठे हफ्ते में बीसीजी देंगे। ये दूसरी डोज बीसीजी की नहीं देनी है, दिमाग खोल के पढ़ना, समझ में आया? फिर कह दो मैम आपने बोल दिया छठे हफ्ते में बीसीजी देनी है, मैं बराबर बोल रही हूँ कि अगर जन्म के समय 24 घंटे के अंदर बच्चे को बीसीजी नहीं दी गई है तब हम देते हैं कब? छठे हफ्ते में बीसीजी। ये नहीं जब मन उठाए मुंह उठा के चलेगा बीसीजी लगवा ली। एक रूट होता है, एक रूटीन होता है, उस हिसाब से दवा लगती है बच्चों को। तो 24 घंटे के अंदर अगर बीसीजी नहीं मिला है तब आप छठे हफ्ते में बीसीजी देते हैं। तो यहाँ पर आप स्टार बना लेंगे, क्या बना लेंगे? स्टार। ठीक है, अब जो मेन वैक्सीन है वो कौन सी होती है? OPV, hepatitis B and DPT आ गया, जो डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस एंड टिटनेस के अगेंस्ट लगता है डीपीटी का टीका। क्लियर हो गया? कौन कौन सी वैक्सीन दी जाएंगी? BCG if not given at birth, अगर वो जन्म के समय नहीं दिया गया है तो छठे हफ्ते में दिया जाएगा। इसके अलावा कौन सी दी जाएंगी? ओपीवी दी जाएगी, मतलब oral polio vaccine, hepatitis B का टीका लगेगा एंड डीपीटी का लगेगा। डीपीटी का तो आपको पता ही है, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टिटेनस के अगेंस्ट जो लगता है वो टीका लगेगा। अब बात करेंगे हम डोज कितनी होती है। यहाँ पे देखिए डोज तो सिंगल ही रहेगी, बीसीजी की डोज क्या रहेगी? सिंगल रहेगी। लेकिन ओपीवी, हेपेटाइटिस बी और डीपीटी की डोज क्या हो गई? फर्स्ट डोज हो गई। डीपीटी की कौन सी डोज लग रही है यहाँ पे? फर्स्ट डोज। ओपीवी की एट बर्थ क्या थी? जीरो डोज, वो गिनी नहीं जाती, वो दी जाती है, इंपॉर्टेंट होती है, जीरो डोज। हेपेटाइटिस बी की क्या डोज थी? जीरो डोज, लेकिन छठे हफ्ते में डोज क्या हो गई? First dose. ओपीवी की कौन सी डोज लगेगी? फर्स्ट। हेपेटाइटिस बी की कौन सी डोज लगेगी? फर्स्ट। डीपीटी की कौन सी डोज लगेगी? फर्स्ट। रूट क्या होगा? बीसीजी लगेगा आईडी में, इंट्राडर्मल मतलब त्वचा में। ओपीवी कैसे दिया जाता है? तो ओरल फॉर्म में दिया जाता है, मुंह के रास्ते से दिया जाता है। हेपेटाइटिस बी कैसे लगेगा? आईएम मतलब इंट्रामस्कुलर, पहले भी इंट्रामस्कुलर लगा था। एंड डीपीटी भी आपके लगता है इंट्रामस्कुलर। डीपीटी का टीका भी आपके कहाँ लगता है? इंट्रामस्कुलर। अब एक और बात अब स्टार करके लिखिए, बहुत से राज्यों में आपके इसकी जगह पे पेंटावेलेंट वैक्सीन दी जाती है। किसकी जगह पे? हेपेटाइटिस बी एंड डीपीटी की जगह। समझ लीजिए पेंटावेलेंट वैक्सीन पहले क्या है वो आप समझ लीजिए। ये देखिए, ये पेंटावेलेंट वैक्सीन है, फाइव इन वन, पांच वैक्सीन एक में होती हैं। कौन कौन सी पांच वैक्सीन एक में होती हैं? तो diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B and HIV. तो डीपीटी आ गया इसमें और हेपेटाइटिस बी आ गया, ठीक है, और एचआईवी। ये पांच वैक्सीन एक साथ दी जाती हैं तो इसको बोलते हैं पेंटावेलेंट। तो अगर किसी राज्य में पेंटावेलेंट लगती है तो फिर बच्चे को अलग से हेपेटाइटिस बी एंड डीपीटी का टीका नहीं दिया जाता है, क्योंकि पेंटावेलेंट में ही ये पांचों दवा एक साथ दे दी जाती हैं, एक ही इंजेक्शन में ये पांचों भर के एक साथ दे दिए जाते हैं। इसको बोलते हैं पेंटावेलेंट वैक्सीन। तो फिर से हम बात करेंगे यहाँ पर छठे हफ्ते में क्या बात करेंगे कि अगर बीसीजी का टीका नहीं लगा है चौबीस घंटे के अंदर तो बीसीजी का टीका लगेगा। इसके अलावा ओपीवी तो लगेगा, ओरल पोलियो वैक्सीन तो रहेगा, फिर हेपेटाइटिस बी रहेगा, डीपीटी रहेगा, या इसकी जगह क्या रहेगा, हेपेटाइटिस बी और डीपीटी की जगह क्या रहेगा, पेंटावेलेंट वैक्सीन रहेगी। कौन सी रहेगी? पेंटावेलेंट वैक्सीन रहेगी, जो कि पांच वैक्सीन का मिश्रण होती है, और वो लगेगी कहाँ? आईएम, इंट्रामस्कुलर, मसल्स में ही लगेंगी। क्लियर हो गया? आई होप क्लियर हो गया होगा, इतना समझ में आ गया होगा मैंने क्या समझाया। कौन सा हफ्ता है? छठा हफ्ता, लगभग डेढ़ महीने की बात हम कर रहे हैं। डोज कौन सी लगेगी? बीसीजी लगेगी। अगर बीसीजी चौबीस घंटे के अंदर नहीं लगी है तो छठे हफ्ते में बीसीजी लगेगी, ठीक है। तो इसको तो आप अभी बिल्कुल रिमूव ही कर दें, सिंगल डोज रहेगी। मेन कौन सी वैक्सीन आ गई? ओपीवी आ गई, ठीक है। अगर बीसीजी लग चुका है तो बीसीजी नहीं लगेगा, तो क्या लगेगा? ओपीवी। बच्चे को ओरल दी जाएगी, दो बूंद दी जाएंगी। वो कौन सी डोज होगी? फर्स्ट डोज होगी। हेपेटाइटिस बी और डीपीटी स्टार्ट हो गया यहाँ से, हेपेटाइटिस बी का फर्स्ट डोज, डीपीटी का फर्स्ट डोज।
अगर कहीं कहीं किन्हीं किन्हीं राज्यों में पेंटावेलेंट दी जाती है तो अगर पेंटावेलेंट दे देंगे तो हेपेटाइटिस बी और डीपीटी नहीं देंगे। समझ में आ गया? पेंटावेलेंट क्या है? ये पांच दवाओं का मिश्रण है जिसमें डीपीटी भी मिक्स है, हेपेटाइटिस बी भी मिक्स है और एचआईवी भी मिक्स है। क्लियर हो गया? समझ में आ गया? तो one vaccine against five disease, that is it is called penta vaccine. Next देखिए, अब बात आ गई दसवें महीने पे आ गए हम। कहाँ आ गए? दसवें महीने पे। बेनिफिशियरीज कौन है, लाभार्थी कौन है? तो भाई अभी तो इन्फेंट ही है ना, क्योंकि जीरो टू टू इयर्स की एज कौन सी होती है? जीरो से दो साल की इन्फेंट शैशवावस्था होती है, तो शिशु ही चल रहे हैं। दसवां हफ्ता आ गया, पहले सबसे पहले जन्म के समय लगी, फिर छठे हफ्ते पे लगी, फिर दसवें हफ्ते पे लग रही है। वैक्सीन कौन सी लगेगी? ओपीवी लगेगी, हेपेटाइटिस बी लगेगी, डीपीटी लगेगी या ओपीवी के साथ पेंटावेलेंट लगेगी। ओपीवी तो लगेगी ही लगेगी, ओपीवी, हेपेटाइटिस बी, डीपीटी या ओपीवी और पेंटावेलेंट। समझ में आ गई बात कि नहीं समझ में आ रही है? कौन कौन सी वैक्सीन लगेंगी? ओपीवी तो देना ही देना है, पोलियो वैक्सीन तो देनी ही देनी है, हेपेटाइटिस बी भी देनी है, डीपीटी भी देनी है। लेकिन अगर आप पेंटावेलेंट दे रहे हैं तो क्या क्या देंगे? ओपीवी एंड पेंटावेलेंट। ठीक है। डोज कौन सी हो गई? सेकेंड डोज। कौन सी डोज होगी? Second dose. पहले क्या थी छठे हफ्ते पे? फर्स्ट डोज। अब कौन सी डोज देंगे हम? Second dose. रूट क्या रहेगा? तो ओरल रहेगा और सेम रूट रहेगा। इनका रूट क्या रहेगा? आईएम, इंट्रा मस्कुलर, मतलब वहीं जांग में बच्चे के मांसपेशी में दवा दी जाएगी। और मुंह से कौन सी दवा पिलाई जाएगी? ओरल। कौन सी पिलाई जाएगी? ओपीवी। ठीक है, ओरल, मुंह के द्वारा। और कितनी दी जाती है? दो बूंद। चलिए आगे बढ़ते हैं। दसवें हफ्ते का समझ में आ गया। नेक्स्ट अब आते हैं चौदह हफ्ते पे। चौदह हफ्ते पे बच्चों को दवा दी जाएंगी। तो बेनिफिशियरीज कौन है? वही है, इन्फेंट है। एज क्या हो गई अब? चौदह हफ्ते हो गई। एट बर्थ थी छः हफ्ते, दस हफ्ते, अब कौन से हफ्ते पे आ गए हम? चौदह हफ्ते पे। कौन सी वैक्सीन लगेंगी? सेम वैक्सीन लगेंगी, सेम तीनों में छः चौदह सो छः दस चौदह सेम वैक्सीन लगेंगी, बस डोज चेंज होती जाएंगी। वो फर्स्ट थी, ये सेकंड थी, ये थर्ड डोज आ जाएगी। किसकी? ओपीवी की, हेपेटाइटिस बी एंड डीपीटी। या तो हेपेटाइटिस बी या डीपीटी या पेंटावेलेंट, या पेंटावेलेंट। ठीक है, ये तो रहेगी रहेगी, या तो ये दोनों लगेंगी या पेंटावेलेंट लगेगी। क्लियर हो गया? समझ में आ गया? रूट क्या रहेगा? सेम रूट रहेगा। ओपीवी का रूट रहेगा ओरल, मतलब मुंह से, और इंट्रामस्कुलर रहेगा रूट पेंटावेलेंट का या हेपेटाइटिस बी एंड डीपीटी का। रूट क्या रहेगा? इंट्रामस्कुलर, मांसपेशी के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं हम नाइन मंथ। अब हम आ गए नाइन मंथ पे। बेनिफिशियरीज अभी भी क्या है? इन्फेंट ही है, क्योंकि जीरो से दो साल का समय क्या है? इन्फेंट का कहलाता है। तो नौवें महीने में आ गए हैं हम।
नौवें महीने में जो वैक्सीन लगती है वो मीजल्स की लगती है, खसरा की जो वैक्सीन होती है मीजल्स की, वो लगती है। कौन सी डोज होगी? सिंगल डोज। कौन सी डोज होगी आपके? सिंगल डोज। और रूट क्या होगा? इसका रूट है एससी, मतलब subcutaneous layer of the skin, मतलब उपत्वचा में। अभी तक सब दवा किसमें लग रही थी? आईडी में लगी, ओरल तो पिलाई जाती है, ओपीवी आईएम में लग रही थी सब दवा। अब कौन सी लेयर में लगती है दवा? सबक्यूटेनियस लेयर, जो कि मैंने आपको दिखा दी। इसलिए वो लेयर्स मैंने आपको समझाई कि सुई किस लेयर में जाती है, किस लेयर तक जाके अपनी दवा उस इंजेक्शन, इंजेक्शन से इंजेक्ट की जाती है। वो लेयर्स जानना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज वो क्या बताती हैं? रूट ऑफ द वैक्सीन. समझ में आ गया? तो एससी में क्या लगती है आपके? सबक्यूटेनियस लेयर, मतलब उपत्वचा में आपके मीजल्स का टीका लगता है बच्चों को। क्लियर हो गया? सिंगल डोज लगती है। नेक्स्ट देखिए, अब आ गए 16 से 24 महीने, यहाँ पर आपके बात आ जाएगी। बेसिकली ये जो बच्चे हैं आपके, ये हो जाएंगे डेढ़, डेढ़ साल पे लगता है ये टीका। तो अभी इन्फेंट ही चल रहे हैं, क्योंकि जीरो टू टू ईयर्स हम इन्फेंट की एज मानते हैं। तो 16 से 24 महीने या डेढ़ साल पे सबसे पहले जन्म के समय लगता है, फिर आपके डेढ़ महीने पे लगता है, मतलब छठा हफ्ता, फिर दसवां हफ्ता, फिर चौदहवां हफ्ता, फिर नौवें महीने में लगता है, फिर डेढ़ साल पे लगता है, उसको 16 से 24 महीने का समय बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है वो क्या लगेगी? ओपीवी और डीपीटी का बूस्टर डोज लगेगा। कौन सा डोज लगेगा? OPV booster dose, DPT booster dose. नौवें महीने पे ओपीवी और डीपीटी नहीं लगता है। क्लियर है? तीन तक लग रहे थे, कब तक लग रहे थे? छठे में लग रहा था, दसवें हफ्ते में लग रहा था, चौदहवें हफ्ते में लग रहा था, लेकिन नौवें पे नहीं लगता है डीपीटी और ओपीवी। फिर कब लगता है आके आपके? फिर आपके लगता है सोलह से चौबीस महीने पे। कौन सा डोज लगता है? बूस्टर डोज लगता है। कौन सा डोज लगता है? बूस्टर डोज लगता है। डीपीटी, ओपीवी और यहाँ पे हेपेटाइटिस बी नहीं लगता। उन तीन हफ्तों के लिए ही छः, दस, चौदह में ही या तो हेपेटाइटिस बी, डीपीटी या पेंटावैलेंट। ठीक है, यहाँ पेंटावैलेंट नहीं लगती, यहाँ पर आपके डीपीटी की बूस्टर डोज लगती है, ओपीवी की बूस्टर डोज लगती है। रूट क्या रहेगा? सेम वही, ओरल और आईएम। ओपीवी का रूट क्या रहेगा? ओरल। डीपीटी का रूट क्या रहेगा? आईएम, इंट्रामस्कुलर। ये डेढ़ साल की एज पे करीब लगता है, सोलह से चौबीस महीने। फिर इसके बाद सीधे लगता है बच्चे को पाँच में से छः साल के अंदर। जब बच्चा पाँच या छः साल का हो जाता है उसे चाइल्ड बोलते हैं अब हम। तो बेनिफिशरीज कौन है? यहाँ पे बच्चा है, चाइल्ड है, ठीक है। एज क्या हो गई? पाँच से छः साल। वैक्सीन कौन सी लगेगी? डीटी, डिप्थीरिया एंड टिटनस। ठीक है, यहाँ पे पर्ट्यूसिस का वैक्सीन नहीं लगता, क्योंकि पर्ट्यूसिस की जो एज मानी जाती है वो मैक्सिमम दो साल तक मानी जाती है। दो साल तक बच्चों में पर्ट्यूसिस देखने के लिए मिलता है। तो अब वैक्सीन कौन सा लगेगा? डीटी लगेगा। डोज कौन सी लगेगी? सिंगल लगेगी। और रूट क्या रहेगा? आईएम रहेगा, इंट्रामस्कुलर रहेगा। तो सबक्यूटेनियस लेयर में केवल आपके हमने देखा क्या बड़ा मीजल्स का टीका। ठीक है, आई होप आपको ये जो टॉपिक है अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैंने इतने कोशिश करिए आपको अच्छे से बताने की। इसके अलावा बहुत सारी वैक्सीन्स हैं, जैसे रोटा वायरस भी ऐड कर दी गई है बच्चों को, और आपके न्यूमोकोकल की जो डिजीज़ है जो निमोनिया काज करती है उसके लिए भी वैक्सीन ऐड कर दी गई है। तो वो आप देख सकते हैं तमाम है, लेकिन मेन जो है वो यही सारी वैक्सीन्स हैं जो बहुत टाइम से चली आ रही हैं और यहाँ से हमसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो इसीलिए मैंने आपको ये सारे यहाँ पर बता दिए हैं। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा टॉपिक। अगर क्लियर हो गया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, और फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। अमेजिंग क्वेश्चन होंगे, आपको मिलेंगे देखने के लिए। और thank you so much guys, next video मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, keep subscribe, share and like my channel. Thank you so much.